में मुकेश नायक जी को मैं मंच पर बुलाना चाहूंगी। प्रेसिडेंट है पीसीसी मीडिया के मुकेश नायक जी, बहुत स्वागत है। जोरदार तालियां मुकेश नायक जी के लिए। और इसी के साथ इस चर्चा में हमारे साथ होंगे Ashish Agarwal ji, BJP state media के इंचार्ज हैं आशीष अग्रवाल जी। और इस चर्चा को हम शुरू करेंगे जिसमें कई विषयों पर बातचीत होगी। तो दोनों राजनीतिक दलों से हमारे साथ इस वक्त ये हमारे मेहमान जिनके साथ चर्चा होगी। Over to you Divyansh.
शुक्रिया प्रेरणा। चर्चा शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं कुछ कहना चाहता हूं। इरादों में साहस, मन में विश्वास हो, जमीन पर उतरकर जनता की चाहत का उम्मीद का आभास हो। ये आरंभ है नये भारत का, विकास का Shankhnaad हो, विकास का Shankhnaad हो। चर्चा शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले ये संदेश मैंने उन नेताओं को देने की कोशिश की है जो जमीन पर भी हैं, हवा में भी हैं, इधर भी हैं, उधर भी है, क्योंकि चुनावी संग्राम लगातार जारी है। मैं दोनों मेहमानों का स्वागत करते हुए सबसे पहला सवाल मुकेश जी आपसे पूछता हूं। मुकेश जी, पिछले साल हमने देखा था, माइक ऑन है, माइक ऑन है। पिछले साल हमने देखा था विधानसभा चुनावों के दौरान तगड़ा पॉलिटिकल कंपटीशन देखने को मिला था, कार्यकर्ताओं की भीड़, विवाद भी हो रहे थे, घमासान भी देखने को मिल रहा था, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखने को मिल रही थी। लेकिन क्या ये पॉलिटिकल कंपटीशन, क्या ये पॉलिटिकल जंग 24 की लड़ाई में देखने को मिल रही है? और अगर देखने को मिल रही है तो फिर ये भगदड़ क्यों मची हुई है? कोई इधर को उधर जा रहा है, कार्यकर्ताओं के सम्मान को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं।
देखिए, पिछला विधानसभा का जो चुनाव हुआ उसमें कांग्रेस की दृष्टि से अप्रत्याशित रिजल्ट रहे, हम लोगों की पराजय हुई और उसके बाद पूरे राजनीतिक वातावरण में एक उदासीनता आई। बीजेपी ने सोचा कि अब उनको तो वोट देते ही हैं लोग, हैं, कांग्रेस का कार्यकर्ता थोड़ा पराजित मन से मैदान में आया तो दोनों पार्टी के कार्यकर्ताओं में उदासीनता आई। ये सही राजनीतिक विश्लेषण है और उस उदासीनता का प्रभाव इस चुनाव में देखने के लिए मिल रहा है। जो जोश, जो उत्साह, जो विचार बहने की प्रक्रिया और जो जमघट होना चाहिए लोकसभा के चुनाव में, वो नहीं दिखाई देता है। अब इसको आप किस तरह से एनालाइज करोगे, आप खुद सोचो। एक कांग्रेस का नेता होने के नाते तो मुझे तो लगता है कि जिस पार्टी की इतने लंबे समय से सत्ता है, 18 साल से आप MadhyaPradesh में सरकार में हो, 10 साल से आप केंद्र में सरकार में हो, तो आपके कार्यकर्ताओं में तो कुछ ज्यादा जोश और उत्साह होना चाहिए। आप देखिए कि 25 अप्रैल को गृह मंत्री जी ने कार्यकर्ताओं की बैठक ली और उस बैठक में ये कहा कि हर पोलिंग बूथ पे 370 वोट बढ़ाने हैं।
11 अप्रैल को वीडी शर्मा जी ने अपने कार्यकर्ताओं की बैठक मुरैना में ली और कहा कि 270 वो 370 वोट हर पोलिंग बूथ पे बढ़ाना है और 2 लाख कांग्रेस का कार्यकर्ता स्थापना दिवस पर बीजेपी ज्वाइन करेगा। लेकिन जब पहले चक्र का चुनाव समाप्त हुआ तो हमने देखा 18 परसेंट वोट कम हुआ सीधी में, 12 परसेंट वोट कम हुआ शहडोल में, 8 परसेंट वोट कम हुआ जबलपुर में, पाँच पाँच परसेंट वोट कम हुआ बालाघाट में और मंडला में, तीन दशमलव तीन प्रतिशत वोट कम हुआ आपका छिंदवाड़ा में।
जी।
तो जो 370 वोट हर पोलिंग पे बढ़ाने की बात थी वो कहाँ गए 370 वोट?
चार जून को नतीजे बताएंगे, पॉलिटिकल एनालिसिस भी होगा। जो आप कह रहे हैं उसमें से कौन सी बात सही है?
पर ये प्रश्न तो बनता है ना कि वो
क्यों प्रेरणा?
निश्चित रूप से।
370 वोट हर पोलिंग के कहाँ चले गए।
ठीक है मुकेश जी, मैं आती हूँ आपके पास। और आपने इसमें एक और जिक्र किया कि इतने लोग और इतने कार्यकर्ता बीजेपी में शामिल होंगे। आशीष जी, मेरा सवाल इसी से संबंधित है, ये कौन सा नया राजनीति का Shankhnaad हो रहा है कि दूसरी पार्टी से शामिल कराने के लिए लोगों को भारतीय जनता पार्टी ने एक सेल ही बना दिया, एक डिपार्टमेंट ही बना दिया?
हाँ, जब आने वालों की संख्या इतनी ज्यादा हो तो भाजपा सदैव व्यवस्थित काम करती है, इसलिए ज्वाइनिंग टोली है। देखिए, ये जो आपका शो जिस काल में हो रहा है ये एक विशेष काल है। ये कांग्रेस के रसातल में जाने के नए आयाम स्थापित करने वाला काल है। इसमें कांग्रेस के पूर्व पीसीसी अध्यक्ष हों, पूर्व केंद्रीय मंत्री हों, पूर्व सांसद हों, पूर्व विधायक हों, जनपद अध्यक्ष हों, यहां से लेके ब्लॉक स्तर के कार्यकर्ता तक ये सब आने की होड़ मची हुई है। लगभग सवा सात लाख कार्यकर्ता हमारे पार्टी को ज्वाइन कर चुके हैं और अब शिखर पे तो ये रसातल पे जाने का आयाम तब पहुंचा जब इंदौर से कांग्रेस के प्रत्याशी भी ज्वाइन कर गए, और वो भी कब? जब स्वयं जीतू पटवारी जो इनके प्रदेश के अध्यक्ष हैं उनके क्षेत्र से, तो जीतू पटवारी जी ने कभी एक अमर वाक्य कहा था कि पार्टी गई तेल लेने, तो जब से वो आए हैं MadhyaPradesh में जीतू पटवारी की पार्टी तेल लेने ही जा रही है और लाखों की संख्या में कांग्रेसी भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम रहे हैं।
पर आपके विरोधी जी जी,
बहुत स्पष्ट है, ये मोदी जी की गारंटी है।
पर आपके विरोधी, आपके विरोधी कह रहे हैं कि ज्वाइन किया नहीं है, ज्वाइन करा लिया।
नहीं देखिए, इसके लिए तो मैं एक पंक्तियों पे बात को अपनी लेना चाहूंगा कि लोग डूबते हैं तो समंदर को दोष देते हैं, मंजिलें नहीं मिलती तो किस्मत को दोष देते हैं, खुद तो संभल कर चलते नहीं और जब लगती है तो पत्थर को दोष देते हैं।
ठीक है, मैं जी
तो ये जो कांग्रेसी हैं वो ना अपने नेता को देख रहे हैं, ना नियत को देख रहे हैं, ना नीति को देख रहे हैं। और जब इन तीनों के नहीं होने के कारण कांग्रेस का कार्यकर्ता मोदी जी की गारंटी पर विश्वास कर रहा है, तो ये बहाने बना रहे हैं। ये बहाने बनाना इनको मुबारक हो। MadhyaPradesh की जनता ने एक सीटें भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा में दी और 29 के 29 लोकसभा सीटें आज वो इस लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी को देके कांग्रेस के समापन का अभियान है वो आगे बढ़ाने वाली है।
चलिए, मैं इस पर आपसे सवाल लूंगी क्योंकि कई तरह की कार्रवाइयां भी हो रही हैं जिसको लेकर कांग्रेस बीजेपी पर आरोप लगा रही है। लेकिन मुकेश जी, मेरा सवाल आपसे है, आप अभी जो डिपार्टमेंट अपनी पार्टी में देख रहे हैं, मुझे याद है कुछ महीनों पहले के के मिश्रा जी डिपार्टमेंट देखा करते थे, जीतू पटवारी और उमंग सिंघार दो युवा नेताओं को कमान दी गई कांग्रेस पार्टी की। उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि के के मिश्रा जी ने इस्तीफा दे दिया, मुकेश नायक जी ने अब मीडिया सेल संभाल लिया कांग्रेस का?
ये तो पार्टी की अपनी आंतरिक संरचना है और पार्टी अपनी पार्टी के अंदर इस तरह की जिम्मेदारियां समय समय पर लोगों को देती है। तो मुझे जिम्मेदारी दे दी और के के मिश्रा जी मेरे साथ काम कर रहे हैं, वो कहाँ चले गए? बगल में ही दफ्तर है मेरे उनके, वहाँ बैठते हैं, रोज हम लोग साथ में चाय पीते हैं, साथ में काम करते हैं।
सीनियर जूनियर वाली बात तो नहीं आ गई? सीनियर जूनियर वाली बात तो नहीं आ गई?
देखिए, राजनीति में कौन सीनियर जूनियर होता है? इनसे बहुत बड़ी बड़ी उम्र के लोग मीडिया का प्रभार देखते थे, वाजपेयी जी हैं, दूसरे लोग हैं, लेकिन पार्टी ने ये सोचा कि अग्रवाल साहब अच्छे नौजवान हैं, अच्छे ढंग से कर सकते, वो कर रहे, उनको जिम्मेदारी दे दी। तो ये पार्टी की अपना रचनाक्रम है और अपनी एक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क है जिसमें समय समय पर लोग बदलते रहते हैं।
आंतरिक विवाद, आंतरिक मामला बता रहे हैं, लेकिन एक बड़ी विडंबना यह भी हो गई है कि पिछले छह आठ महीने में देख रहा हूं कि जिस नेता से कांग्रेस के बात कर रहा हूं, लगता है कहीं ऐसा ना हो कि दो महीने तीन महीने बाद वो दूसरी पार्टी में पहुंच गए। ऐसा हुआ। आशीष जी, मेरा सवाल आपसे है, आप सभी उनतीस सीटों की जीतने का दावा लगातार हर मन से कर रहे हैं, आपके हर नेता कह रहे हैं, ये आपका विजन या मिशन है या फिर अति आत्मविश्वास है?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक जीवंत संगठन है। 24 घंटे सातों दिन जनता के साथ सतर्क संपर्क और संवाद, ये हमारी कार्यशैली है। तो एक ऐसे परीक्षार्थी की जगह जो सदैव अध्ययन करता है, तो चुनाव के समय कोई विशेष अध्ययन की हमें आवश्यकता है नहीं। और अभी-अभी एक सीटें जीतकर और लगभग उनचास प्रतिशत वोट शेयर पाकर हमने ये बताया है कि मोदी जी की गारंटी, हमारी डबल इंजन की सरकारों के काम और बूथ शक्ति में वो सब कुछ है कि हम ये 29 के 29 लोकसभा सीटें जीत सकते हैं। हम चुनाव की राजनीति सीटें जीतने के लिए नहीं, जनता का जीवन बदलने के लिए करते हैं। और ऐसे में जितनी जगहों पर हमारे जनप्रतिनिधि होंगे वहां पर मोदी जी की योजनाएं, मोदी जी की नीतियां और मोदी जी की गारंटियां जमीन पर और गति से बढ़ेंगी। ये हमारा अभियान है। इसीलिए हम 29 के 29 सीटें जीतना चाहते हैं और हमें पूरा विश्वास है कि MadhyaPradesh की जनता इस बार रिकॉर्ड बनवाएगी।
बिल्कुल, लेकिन एक और चीज देखने मिली, छिंदवाड़ा में भारतीय जनता पार्टी ने खास जमावट लगा के रखी थी, कई बड़े नेता वहां पर गए, इतना प्रचार प्रसार और सबसे ज्यादा मुझे लगता है दल बदल भी उसी क्षेत्र से देखने मिला। ये भारतीय जनता पार्टी का डर था क्या?
नहीं, देखिए, छिंदवाड़ा का चुनाव इस बार बड़ा रोचक था। छिंदवाड़ा का चुनाव वहां की जनता लड़ रही थी परिवारवाद की बेड़ियों से मुक्ति के लिए। एक किसी दूसरे राज्य से आए हुए कमलनाथ जी ने वहां पर कुछ ऐसा जाल बिछाया कि वो दसियों साल तक सिर्फ उनके परिवार के नाम हो गया। और जब विकास की बात करें तो इतने साल तक गांधी नेहरू परिवार के करीबी होने के बाद लगभग छप्पन सालों तक जब कांग्रेस की सरकारें थी, छिंदवाड़ा वो हासिल नहीं कर पाया जो उसको हासिल करना था। भारतीय जनता पार्टी ने जब पिछली बार भी जब लोकसभा चुनाव लड़ा, अट्ठाईस सीटें हमें मिली, तो एक बहुत छोटे से पैंतीस हजार के आसपास के मार्जिन से हम वो सीट छूट गए। इस बार वहां की जनता का जो एक आंदोलन था, कमलनाथ जी के प्रति अलोकप्रियता थी और कमलनाथ जी के परिवारवाद और भ्रष्टाचार से वो जो आतंकित थी, ये चुनाव छिंदवाड़ा की जनता ने लड़ा है। और ये दो हज़ार चौबीस का चुनाव MadhyaPradesh से कमलनाथ जी के इस भ्रष्टाचार रूपी राज को समाप्त करने के लिए भी याद रखा जाएगा।
ये भ्रष्टाचार वाले आरोप पर मैं बाद में सवाल करूंगा, लेकिन पहले मैं सर आपसे सवाल करूंगा। आपके नाम के साथ नायक जुड़ा हुआ है, लेकिन जो आपके पार्टी के महानायक हैं, दिग्गज नेता हैं, मैं दिग्विजय सिंह जी का चर्चा करूंगा। छिंदवाड़ा की बार बार बात हो रही है, मैं कमलनाथ जी की बात भी करूंगा। ये कहा जा रहा है कि वो अपने सिर्फ क्षेत्र तक सीमित रह गए हैं, अपना उन्होंने चुनावी दायरा, प्रचार का दायरा समेट लिया है। क्या संदेश जा रहा है?
ये जो नायक सरनेम की आपने बात करी ना, ये फ्रीडम स्ट्रगल में मिला है ये सरनेम।
जी,
मेरे ग्रैंडफादर फ्रीडम फाइटर थे और अमर शहीद ईश्वरदास नायक उनके बड़े भाई थे। ये हम लोगों की देश के प्रति निष्ठा, समर्पण और त्याग के कारण ये टाइटल मिला है और हम लोग उसी परंपरा को लेके चल रहे हैं। अब आप बताइए क्या पूछ रहे हैं आप?
मैं पूछ रहा था कि जो आपके बड़े-बड़े नायक हैं, दिग्गज नेता हैं, वो अपने क्षेत्र तक सीमित दिखाई दे रहे हैं। मैंने दो नामों का जिक्र भी किया।
ऐसा नहीं है। अभी छिंदवाड़ा की आपने चर्चा की, आप बताइए जो नौ बार से मेंबर पार्लियामेंट हो एक क्षेत्र का, नौ बार देश में सबसे ज्यादा, वो बाहर का कैसे हो गया? बताइए। कुछ बोलने के पहले जरा सोचना चाहिए। देश में सबसे ज्यादा बार जिसने चुनाव जीता हो लोकसभा का, जिसने पूरे छिंदवाड़ा की तस्वीर बदल दी हो। आपको पता है छिंदवाड़ा में प्रति व्यक्ति इनकम MadhyaPradesh में सबसे ज्यादा है और सबसे कम है विदिशा में, जहां के मुख्यमंत्री रहने वाले हैं।
आप देखिए, कुपोषण में MadhyaPradesh इक्यावन प्रतिशत बच्चे कुपोषण के शिकार हैं। दुनिया में भारत सबसे ज्यादा कुपोषित देश है और उसमें MadhyaPradesh सबसे ज्यादा कुपोषित देश है। इसका मतलब है कि दुनिया में सबसे ज्यादा कुपोषण MadhyaPradesh में है। देखिए, बात करने की बात अलग है, आपको नीति बनाते समय, न्याय करते समय, आर्थिक और सामाजिक गैर बराबरी को ध्यान में रखते समय आपको उस तरह की आर्थिक और सामाजिक नीति बनाना चाहिए कि जिससे गैर बराबरी खत्म हो, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो रिसोर्सेज का, इनकम का। अब बताइए, भारत के एक प्रतिशत आबादी चालीस प्रतिशत रिसोर्सेज पर उसका कब्जा है। सोलह सौ करोड़ रुपए प्रतिदिन की अडानी की इनकम है, सोलह सौ करोड़ रुपए।
बीजेपी के पास विकास के आंकड़े हैं, कांग्रेस के पास जो कमजोरियां हैं, खामियां हैं, उसके आंकड़े हैं। प्रेरणा,
निश्चित रूप से। और मुझे लगता है मुकेश नायक जी, लेकिन दिव्यांश आपका सवाल समझ नहीं पाए थे, आशीष जी के सवाल का उन्होंने जवाब दे दिया। मुकेश नायक जी, एक बार फिर से मैं दिव्यांश जी का सवाल पूछ लेती हूँ।
जी जी
उन्होंने ये पूछा कि आपके जो बड़े स्तर के नेता हैं वो अपने क्षेत्र में ही सीमित हैं, चुनाव राष्ट्रीय मुद्दों पर लड़ा जा रहा है, लेकिन अपने क्षेत्र से बाहर तो निकले।
नहीं, सब बाहर निकल रहे क्षेत्र से। कमलनाथ जी ने नरसिंहपुर में अभी पब्लिक मीटिंग की, बैतूल में पब्लिक मीटिंग की, बालाघाट में पब्लिक मीटिंग की, उनके और प्रोग्राम बन रहे हैं। दिग्विजय सिंह स्वयं चुनाव लड़ रहे हैं, उसके बावजूद भी वो दूसरे क्षेत्रों में जा रहे हैं। अभी पत्रकार वार्ता लेने पंद्रह दिन पहले भोपाल आए थे। देखिए, जिसकी जहां भूमिका है और जिस जो जहां प्रभाव डाल सकता है वहां वो काम कर रहा है, वहां वो सक्रिय है और उस तरह की उसकी भूमिका निर्धारित की गई है।
ठीक। आशीष जी, अब मैं बात करूंगा उस आरोप की जो पहले आप कुछ देर पहले लगा रहे थे। आप बार बार भ्रष्टाचार की बात कर रहे थे, आपके नेता बंटाधार की बात भी करते हैं, लेकिन दिग्विजय सिंह की तरफ से एक प्रतिक्रिया आई थी, बहुत स्ट्रांग प्रतिक्रिया थी कि अगर मेरे खिलाफ इतने केसेस हैं, अगर भ्रष्टाचार किया गया है, जांच एजेंसियां हैं, क्यों नहीं जांच करवाते हैं? इतने बड़े बड़े नेताओं की गिरफ्तारी हो रही है, क्यों नहीं गिरफ्तार कर रहे हैं? क्या ये बयान सिर्फ चुनावी संग्राम तक ही सीमित है क्या?
देखिए, वही दिग्विजय सिंह हैं, जब अरविंद केजरीवाल और उनके सारे के सारे गिरोह के सदस्यों को जब ईडी बुलाती है तो यही आरोप लगाते हैं कि एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है और फिर एजेंसियों को ये ललकारते हैं। तो मोदी जी ने छाती ठोक के कहा है कि मोदी जी की गारंटी है कि कोई भ्रष्टाचारी नहीं बचेगा, तो चिंता ना करें, ये भी नहीं बचेंगे। बाकी MadhyaPradesh की जनता ने हमारा जो राजनीतिक आरोप है उस पे तो फैसला सुना ही दिया ना। दिग्विजय सिंह उस 10 साल के बंटाधार के शासन और काले कार्यकाल के बाद कभी जीत पाए हो तो बताएं। वो स्वयं जनता के बीच कहते पाए गए कि वे जहां खड़े होते हैं वहां पे वोट कटते हैं। उनकी पार्टी के स्वयं जो वर्तमान नेता प्रतिपक्ष है उमंग सिंघार, जब पूर्व मंत्री थे, उन्होंने कहा था कि इस MadhyaPradesh का सबसे बड़ा माफिया दिग्विजय सिंह है, रेत माफिया है, शराब माफिया है। अब इसके बाद भी क्या किसी स्वीकारोक्ति की आवश्यकता है? कमलनाथ जी पंद्रह महीने की काली कमलनाथ सरकार के लिए जाना जाते हैं, जहां पर सिर्फ और सिर्फ वादा खिलाफी थी और एक अगर उद्योग उस समय चला तो तबादला उद्योग। कमलनाथ के सहयोगियों के यहाँ काले धन मिले, ईडी ने पूछताछ की, रेड डाली, ये किसके सामने नहीं है? और इस सारे आरोप के खिलाफ में MadhyaPradesh की जनता ने कमलनाथ जी के रिजेक्शन पर मोहर लगाई, एक सीटें उनको हराई, अपने आप में लोकतंत्र में नजीर है। बाकी बहुत सम्मान के साथ मैं आदरणीय मुकेश नायक जी से कहना चाहूंगा कि वे बड़े वरिष्ठ राजनेता हैं, पर कम से कम अपनी धरती को प्रेम बहुत करें। MadhyaPradesh को बदनाम करने की साजिश में जो उनके वरिष्ठ नेतागण सदैव संलग्न रहते हैं, उसमें कम से कम वो अपनी भूमिका ना निभाएं। राहुल गांधी जाते हैं, विदेशों की धरती पर देश को बदनाम करते हैं। कमलनाथ जो इनके पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व अध्यक्ष थे, वो कहते हैं कि भारत बदनाम है। MadhyaPradesh को बदनाम ना करें, ना तो MadhyaPradesh इस देश में हंगर इंडेक्स या पॉवर्टी में सबसे आखिरी पे आता है, ना ही हमारा देश आता है। इस देश ने इस देशवासियों की मेहनत से पिचहत्तर साल में जो पाया है वो अपने आप में वंदनीय है, वो अपने आप में अनुकरणीय है। कम से कम MadhyaPradesh और देश को बदनाम करने की साजिश ना रचें।
ठीक है आशीष जी, मेरा सवाल आपसे ही है क्योंकि आपने कुछ मुद्दे उठाए, एक पंद्रह महीने वाला, एक तो आप अपनी पंद्रह साल की सरकार के कार्यकाल से पंद्रह महीने के कार्यकाल को कंपेयर कर रहे हैं, उस पर जवाब दीजिएगा। दूसरा, कमलनाथ जी को लेकर आपने बोला, तो मैं थोड़ा सा और आपके आंकड़े दुरुस्त कर देती हूँ, क्योंकि MadhyaPradesh में जब चुनाव हुए तो भले कांग्रेस पार्टी को एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा हो, लेकिन छिंदवाड़ा की सातों की सातों विधानसभा कांग्रेस पार्टी ने अपने पाले में कर ली थी। इसी के साथ तीसरी बात ये कि भारतीय जनता पार्टी ऐसी कौन सी गंगा है कि सारे लोग जब उसमें शामिल हो जाते हैं, सबके अपराध माफ हो जाते हैं, पाप धुल जाते हैं।
देखिए, सबसे पहले तो भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से चुनाव लड़ती है, अपनी पूर्ववत सरकारों का रिपोर्ट कार्ड जनता के बीच लेके जाती है और उसके बाद हम संकल्प पत्र आगामी पांच साल के लिए लेकर आते हैं। इस 2023 के जब हम चुनाव में गए तो इस देश के यशस्वी गृह मंत्री के नेतृत्व में हमने 20 साल का गरीब कल्याण महाअभियान रिपोर्ट कार्ड पेश किया, जो मेरे पास है। अगर आपके पास नहीं हो तो मैं उपलब्ध करा दूंगा। आदरणीय मुकेश नायक जी बहुत मूर्धन्य और विचारवान नेता है, उनके पास अवश्य है। उसके बाद हम एक संकल्प पत्र लाए जिसको हम मोदी जी की गारंटी कहते हैं, और 100 दिन की सरकार में हमने क्या किया इसकी भी एक बुकलेट हमने जनता के बीच की। देखिए, MadhyaPradesh की जनता विचारवान और विचारशील है, सब देख समझ के ही तय करती है। एक गलती कर ली तो उसके बाद उपचुनाव 2020 से लेके आज तक कभी कांग्रेसियों को मौका नहीं दिया। अब जहां तक बात है कि कौन सी फैक्ट्री है, तो देखिए, किसी भी राजनीतिक कार्यकर्ता का व्यवहार उसके दल के संस्कारों से प्रवाहित होता है। जो शीर्ष पे चलता है वही नीचे वाले कार्यकर्ता उसका अनुसरण करता है। तो कांग्रेस का प्रथम परिवार जेल और बेल पे लगभग नजदीक खेल रहे हैं, चाहे जीजा हो या जीजी या स्वयं राहुल गांधी, ये सब करोड़ों हजारों के जो गबन है, भ्रष्टाचार है, उसके मामले में या तो बेल पर है या फिर ये ईडी से लगातार पूछताछ करते हैं। और ऐसे में एक आम कार्यकर्ता ये अगर कर रहा हो तो उसमें कोई बात नहीं है, पर जैसे ही उसकी आंख खुलती है, हृदय परिवर्तन होता है, वो मोदी जी के नेतृत्व में देश को बदलने का एक अभियान में सम्मिलित होता है, तो उसमें भारतीय जनता पार्टी के संस्कार आते हैं जिसमें राष्ट्र प्रथम है। और इसीलिए आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद किसी नेता कार्यकर्ता ने ऐसा नहीं किया होगा, और किया होगा तो उसे भी हम उसी नजर से देखते हैं।
ठीक। सियासत की लड़ाई में आरोपों की जंग बड़ी महत्वपूर्ण होती है, जो कभी खत्म नहीं होती है, लेकिन आरोप अपनी तरफ है, दोषी करार होने तक ये जंग कभी खत्म नहीं होती। मुकेश जी, अब मेरा सवाल यह है कि मैं पहले पूछ रहा था आशीष जी से कि मिशन 29 को वो बार बार दोहरा रहे हैं कि हम 29 सीटें जीतेंगे, 29 सीटें जीतेंगे, लेकिन जब हम कांग्रेस सवाल करते हैं, मैं डिबेट में भी करता हूं, अलग अलग मंचों पर भी किया, तो यह आंकड़ा 12-13 तक सीमित नजर आता है। क्या वजह है?
जितना कॉन्फिडेंस इनको है उनतीस सीटों के ऊपर, अति विश्वास जो है, उससे तो ऐसा लग रहा है कि आ, या तो ये लोगों के हृदय में बैठकर उनका सुर जान चुके हैं या ईवीएम मशीन सेट कर ली है। कोई कैसे कह सकता है कि कोटि कोटि जनता का जो वोट है वो केवल उसी को मिल रहा है? इतना दम, अभिमान और अहंकार नहीं होना चाहिए। देखिए, वास्तविकता ये है कि इस बार के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के सामने इतनी विषम कांग्रेस के सामने परिस्थितियां होते हुए भी एक कठिन चुनौती है। मैं एक उदाहरण दूं खजुराहो सीट का। वहां रिटर्निंग ऑफिसर ने गाइड नहीं किया कैंडिडेट को, एक जगह वो दस्तखत छूट गए, तीन घंटे तक कलेक्टर गायब हो गया और टेक्निकल मिस्टेक की वजह से फॉर्म रिजेक्ट हुआ, जो बहुत ही लोकतंत्र के लिए इस तरह से फॉर्म रिजेक्ट करना ये ठीक नहीं है।
तो कोर्ट क्यों नहीं गया? कोर्ट कोर्ट का रास्ता
सुनिए सुनिए, let me complete my answer. वो लोकतंत्र के लिए वो बात बिल्कुल ठीक नहीं है। आप ये देखिए कि MadhyaPradesh का चुनाव में चुनाव में अभी कहा दिग्विजय सिंह जी, अब बताओ दस साल का उनका शासन था, उस पर कितने बार जनादेश आ चुका। अब जरूरत है उनकी बात करने की। अब कह रहे हैं कि 18 साल पहले मनमोहन सिंह ने ये कहा था, उन्नीस में राजीव गांधी ने ये कहा था, सामने खड़े भूख, अज्ञान और अशिक्षा जैसे गंभीर सवाल, आपके पास इतनी आर्थिक नीतियां आपने बनाई है, अधोसंरचना पर इतना आपने काम किया है, आपने कहाँ सामाजिक गैर बराबरी को और खत्म करके न्याय दिया, आपने शिक्षा के, स्वास्थ्य के क्षेत्र में क्या काम किया, इतना सब कुछ है बताने के लिए, फिर वो छोड़ के राजनीति को ऐसी दिशा में ले जाने की क्या जरूरत है?
नहीं, कुछ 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 बातें कहने और सुनने में अच्छी लगती हैं, लेकिन जमीनी हकीकत भी देखनी होगी ना। आप इंदौर में देखिए क्या हो गया। जब आपको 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 जनता का विश्वास, आपको जनता का विश्वास आज चाहिए, राइट?
इंदौर का बता दें, हम बता देते हैं क्या हुआ। जी हाँ, जी हाँ।
सही बात है। लेकिन जब विश्वास और उम्मीद आपने अपने उम्मीदवारों पे दिखाई है, वही आपके साथ खड़े नहीं हो रहे हैं, तो ये विश्वास और अटूट बंधन की जो आस्था है जनता से, वो कैसे पूरी होगी फिर?
आपने आज दृश्य देखा
वो आपको देखना है, हम बता रहे हैं।
क्या? नहीं, आप, आपको याद दिला रहे हैं जो आप कह रहे हैं ना कि आपके हाथ से चीजें फिसल रही हैं। कैलाश विजयवर्गीय जी आगे बैठे हैं, पीछे मेंदोला जी बैठे हुए हैं, उनके बगल में कांग्रेस का वो उम्मीदवार जिस फॉर्म वापस लिया वो बैठा हुआ है, और ये ऐसे उस पर बैठ के जा रहे हैं जैसे महाभारत की लड़ाई जीतने के बाद पांडव जो है विजय उल्लास के साथ कुरुक्षेत्र से बाहर निकल रहे हो। ये मानवीय गरिमा के पतन में जन्म लेने वाली निर्लज्ज राजनीति है। मैं स्वयं को दोषी मान सकता हूं कि मेरी पार्टी के कैंडिडेट ने इस तरह का धोखा किया, उनमें राजनीतिक और वैचारिक प्रतिबद्धता नहीं थी और उन्होंने ऐसा कृत्य किया, धोखा दिया जो नहीं देना चाहिए। लोकतंत्र में कोई भी राजनीतिक दल का व्यक्ति अगर इस तरह का कृत्य करे तो ये लोकतंत्र की मर्यादा, उसके मूल्य, उसकी उसकी मान्य परंपराओं के लिए ठीक है क्या? चाहे कांग्रेस का हो चाहे बीजेपी का हो, इसको कैसे ठीक ठहराया जा सकता है? हमारी पार्टी की कमजोरी हो सकती है कि हम उसको नहीं संभाल पाए, लेकिन ये क्या तरीका है कि आपके मंत्री जी आगे बैठे हैं और दल बदल के लिए उसका फॉर्म भरवा के कोर्ट ले जा रहे हैं, उसका फॉर्म वापस करवा रहे हैं। ये कौन सा तरीका है राजनीति करने का?
प्रेरणा आशीष जी मुस्कुरा रहे हैं,
निश्चित रूप से, और आशीष जी को इसका रिएक्शन मुझे लगता है देना चाहिए। आशीष जी कुछ कहेंगे इसे लेकर?
नहीं, देखिए, दो बातें बहुत स्पष्ट तौर पे समझनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी अपनी राजनीति अपने विचार के प्रचार प्रसार के लिए करती है और ऐसे में जब भी हमारी पार्टी में नए कार्यकर्ता, नए नेता शामिल होते हैं, हमारे लिए मुस्कुराने का ही विषय है। ये तो कांग्रेसियों की पद्धति है कि जब उनके नेतृत्व पर सवाल उठे, कार्यकर्ता छोड़कर जाए, तो स्पष्ट तौर पे गाली नहीं अपितु सारे अपशब्द कह लेते हैं।
Sorry to interrupt, sorry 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 to interrupt you.
Congress का हर कार्यकर्ता ji.
बड़े हैं आपसे, एक लाइन कहने दीजिए।
नहीं नहीं, एक चीज, एक चीज, मैं, अरे हमारा छोटा भाई है, उसे उसको थोड़ा छेड़ने तो दो, परेशान तो करने दो।
हाँ हाँ, कोई बात नहीं, ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ <laughs> ठीक है।
<laughs> तो ये बताओ भाई कि जो पटेल साहब ने कहा, प्रहलाद पटेल ने, कि तीन तरह के कचरे कांग्रेस से आ रहे हैं, गीला कचरा, सूखा कचरा और मेडिकल डस्ट। तो ये जितने लोग पार्टी में गए हैं ये किस श्रेणी में आते हैं, ये भी बता दें।
तो जहां से मेरी बात इंटरप्ट की गई थी वहीं से। तो ये तो कांग्रेसियों की संस्कृति है कि जब कोई साथी छोड़कर जाए और उनके नेतृत्व पे सवाल उठाए तो उसको वो गरियाते हैं, अपमानित करते हैं, क्योंकि हर कांग्रेस का कार्यकर्ता कांग्रेस में तीन लड़ाइयां लड़ता है। सबसे पहले अपने यहाँ गुटबाजी, दूसरी बात स्वयं अपना अपमानित होता है और शीर्ष नेतृत्व के भ्रष्टाचार से प्रताड़ित होकर भारतीय जनता पार्टी का रुख अपनाता है। अक्षय बमाए, उन्होंने भी कहा कि टिकटों में उनसे पैसे मांगे गए, उन्होंने सामने होते हुए देखा।
आशीष जी, हाँ, नहीं, बातें बातें बहुत सारी हैं, लेकिन शांति के टापू पर पहली चर्चा इतनी शांतिपूर्वक हुई, दोनों मेहमानों ने की, उसके लिए इनके लिए ताली जरूर बनती है।
अब बात आती है मुकेश नायक।
मैं आप दोनों का बहुत शुक्रिया करता हूं और आपको शुभकामनाएं देता हूं।
बिल्कुल।
चुनावी संग्राम जारी है और इस संग्राम में आप लड़िए, आरोप भी लगाइए, ये आपका राजनीतिक धर्म भी है। बहुत बहुत शुक्रिया।